Hello mommies and daddy, welcome to my channel super mom. आज मैं आपको बताऊंगी कि डिलीवरी होने के बाद वो कौन कौन सी बातें होती हैं जिन्हें आपको फॉलो करना चाहिए और उन बातों को फॉलो करके आप अपनी बॉडी को एकदम हेल्दी रख सकते हैं इवन आफ्टर डिलीवरी। वरना लोग कहते हैं कि हमारी बॉडी में पेन हो रहा है, हमारा जो स्टमक है, जो हमारा बेली है, वो अभी भी ऐसा लगता है कि हम फाइव या सिक्स मंथ्स प्रेग्नेंट हैं। तो let's start the video. And तो जो सबसे पहली टिप है वो ये है कि जस्ट आफ्टर डिलीवरी आपको क्या करना है, आपको ठंडा पानी नहीं पीना। आपने दो लीटर पानी में कम से कम 100 ग्राम अजवाइन डाल के उसको अच्छे से बॉईल आने दीजिए। ये आपके जो घर में आपके हस्बैंड या आपकी मदर इन लॉ जो भी होंगे जिन्होंने आपकी टेक केयर करनी है आफ्टर डिलीवरी, ये वो वही पर्सन ये चीजें मैनेज करेगा। तो उसमें आपको क्या करना है कि टू लीटर वाटर में एटलीस्ट हंड्रेड ग्राम जो है अजवाइन डाल के उसको अच्छे से बॉईल आने दीजिए, उसको करने दीजिए अच्छे से। जब पानी डेढ़ लीटर के अराउंड रह जाए, अजवाइन का जो असर है वो पूरे पानी में मिल जाए, फिर उसको छान के आप जो थर्मस आते हैं उसमें आप पैक कर लीजिए, उसमें आप उसको डाल लीजिए और जब भी आपको प्यास लगे उसको सिप सिप करके आपने पीना है। एकदम ठंडा करके नहीं पीना, ल्यूकवार्म या फिर बॉयल जो होता है एकदम गरम गरम जैसे हम चाय पीते हैं उस टाइप से उसे पीना है आपने। तो मेरे केस में क्या हुआ था, जो मेरे हस्बैंड थे वो मेरा एक लीटर का जो थर्मस आता है बड़ा सा, उसको भर के मेरे साइड टेबल पे रख देते थे और वही जब मेरे को प्यास लगती थी मैं वही वाटर पीती थी। वो वाटर मैंने पूरे सवा महीने यानी कि चालीस दिन तक पिया है। तो फर्स्ट टिप इज कि आपको नॉर्मल पानी नहीं पीना है, आपको अजवाइन वाटर पीना है, वो भी पूरे चालीस दिन तक। माई सेकेंड टिप इज कि आपको अगर आपकी नॉर्मल डिलीवरी हुई है तो जैसे ही आप हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होके घर आते हैं आपको अपनी मालिश वाली लगानी है, आपको उसमें फुल बॉडी मसाज और हेड मसाज भी साथ में लेना है। और उसके लिए एक स्पेशल ऑयल बनाएंगे हम लोग घर में, उसकी जो रेसिपी है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगी कि आपने वो ऑयल कैसे बनाना है। तो आफ्टर डिलीवरी जो है नॉर्मल डिलीवरी आप एक या दो दिन बाद डिस्चार्ज हो जाएंगे, तो आपको सबसे पहले बुक करनी है अपनी मालिश वाली, क्योंकि घर में क्या होता है एल्डर अगर मालिश करेंगे तब भी वो वो हाथों में उनके बहुत जान नहीं होती जो वो मालिश वाली के हाथों में होती है। तो मैंने अपनी दोनों डिलीवरी के बाद मालिश वाली लगाई थी फोर्टी डेज तक, और वो मालिश वाली मेरी मालिश भी करती थी और बेबी की मसाज भी करती थी और बेबी को नहला के भी जाती थी। फोर्टी डेज तक ये सारा काम उन्होंने ही हैंडल किया था। हस्बैंड उन्हें लेके आते थे और ड्रॉप भी करके आते थे and she took two fifty rupees per day, but awesome massage करती थी वो सीरियसली। और तो आपको फुल बॉडी मसाज लेनी है और हेड मसाज लेनी है। हेड मसाज से जो कुछ लोग कहते हैं कि हमें माइग्रेन की प्रॉब्लम हो रही है, हेडेक की प्रॉब्लम हो रही है, बाद में चल के ऐसे बोलते हैं, तो आपको वो प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी। तो आपने मसाज जरूर लेनी है। मसाज लेने से क्या होता है, जो ब्लड सर्कुलेशन, हमारी बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन भी इससे अच्छा बना रहेगा मसाज लेने से। और अगर आपका सिजेरियन हुआ है तो उसमें आप मसाज के बारे में डॉक्टर से एक बार जरूर पूछ लेना।
एज I heard कि सिजेरियन में स्टमक मसाज का तो मुझे नहीं पता, बट आप लेग्स आर्म्स वगैरह में मसाज ले सकते हैं। तो सिजेरियन के केस में आप प्लीज एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछना और उसके बाद ही आप मसाज स्टार्ट करवाना। बाकी नॉर्मल डिलीवरी में मैं अपने बेटे के टाइम भी एक दिन बाद डिस्चार्ज हो गई थी और just from the third day of my delivery I started taking massage. And the third tip is कि आपको अपना जो हेड है, अपने फीट है, अपनी फुल बॉडी है वो कवर रखनी है और हो सके तो 40 डेज तक फैन का यूज नहीं करना, बिल्कुल भी हवा नहीं लगने देनी, हो सके तो फैन का यूज भी नहीं करना। मेरी जो डॉटर है she was born during April, 14 अप्रैल को वो हुई थी 2019 में, एंड इवन उसके टाइम भी मैंने जो है बिल्कुल भी फैन का यूज नहीं किया था। मैंने अपने हेड कवर रखा था, मैं उस टाइम भी खुद को कवर रखती थी स्टॉल वगैरह करके, और फुल मैं लेगिन वगैरह भी वियर करती थी, पाँव में सॉक्स वियर करती थी। I follow those things. तो उससे क्या होता है कि बॉडी को उस टाइम गर्मी की जरूरत होती है। जस्ट जस्ट आफ्टर लेबर जो है, मुझे लगता है कईयों ने एक्सपीरियंस किया होगा कि हमारी बॉडी बहुत ज्यादा शिवरिंग करने लगती है। बॉडी बहुत नाइन मंथ जो है बहुत ज्यादा हार्मोन्स चेंजेस, कितने ज्यादा चेंजेस से हमारी बॉडी गुजरती है। तो ये चीजें फॉलो जरूर करनी चाहिए, अपनी बॉडी को कवर रखना, बिल्कुल हवा मत लगने देना। I know लगता है कि हाँ इतनी गर्मी में हमारी डिलीवरी हो रही है बट हम कैसे बिना फैन के रहेंगे, बट हो सके तो फॉलो it. मैंने भी अप्रैल में मेरी डिलीवरी हुई थी बट फिर भी मैंने ये सब कुछ फॉलो किया था। अनदर थिंग इज, जैसे मालिश वाली मसाज करके जाती थी तो उसके बाद वो क्या करती थी, जो मेरा स्टमक होता था, जो नवल एरिया होता है, जो हमारी नाभि का एरिया होता है, वहां पे वो दुपट्टा जो होता था उससे कस के बांध के जाती थी मेरा स्टमक। और एक चुन्नी उसके उसके जाने के बाद मैं एक चुन्नी थोड़ा नीचे भी सपोर्ट देते हुए नीचे की तरफ भी बांधती थी, नवल से थोड़ा सा नीचे। तो उससे क्या होता है, जो सिक्स वीक के अंदर अंदर जो हमारा यूट्रस होता है उसे अपने प्रीवियस शेप में वापस जाना होता है। तो अगर हम पेट को बांध के रखेंगे तो जो पेट का वो जो पाउच लोग कहते हैं कि हमारा पाउच जैसा पेट निकल गया है, वो नहीं निकलेगा, आपको वो प्रॉब्लम बिल्कुल फेस नहीं होगी। मसाज कराने के बाद अपने पेट को अच्छे से आपने बांधना है। कुछ लोग आजकल बेल्ट भी यूज करते हैं बट मैंने बेल्ट नहीं यूज करी थी। मैंने दोनों pregnancy में वही मालिश वाली जो देसी तरीके आजमाती थी, दुपट्टा बांध के जाती थी, तो मैंने वही यूज करा था और मेरे, मेरा बिल्कुल भी जो है बेली फैट नहीं है स्टिल, मतलब वो बेली एकदम प्लेन है, फ्लैट है और कोई देख के नहीं कहेगा कि I am having two kids. ठीक है, तो आप जरूर फॉलो करिए। अगर आपको बेल्ट बांधनी है तो आप कोई भी ऑनलाइन साइट से आप बेल्ट मंगा सकते हैं, अदरवाइज दुपट्टा बहुत ही बेस्ट रहता है क्योंकि हम उसके अपने अकॉर्डिंग एकदम हमें उसे नवल एरिया पे बहुत ज्यादा टाइट करके बांधना होता है। और मैं लेकिन नीचे भी सपोर्ट करने के लिए नीचे की तरफ भी बांधती थी। अगर आपका सी सेक्शन से हुआ है बेबी तो आप बेल्ट या फिर दुपट्टा, दुपट्टा तो I think बिल्कुल नहीं, बेल्ट का जो भी है, बेल्ट अगर आपने बांधनी है तो पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए कि आप कितने दिन के बाद बेल्ट स्टार्ट कर सकते हैं। आफ्टर डिलीवरी जो है बॉडी बहुत वीक हो गई होती है तो हो सके तो फोन का यूज बहुत ही कम से कम करिए। अगर आपको बहुत ज्यादा अर्जेंट है तभी आप फोन का यूज करो। टीवी भी आप फोर्टी डेज तक मत देखो, फोन भी यूज मत करो फोर्टी डेज तक। स्क्रीन टाइम जो है अपना आप एकदम ज़ीरो रखो। And next thing is diet. अपनी डाइट का आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। आप देसी घी बहुत अच्छे से खाइए, ये मत सोचिए कि नहीं मैं मोटी हो जाऊंगी देसी घी नहीं खाना, नहीं, उस टाइम पे हमारी बॉडी इतनी वीक होती है कि हमें देसी घी की ज़रूरत होती है। आ, मैं अगर अपनी डाइट की बात करूँ तो मेरे दोनों प्रेगनेंसीज में ही मेरा ब्रेकफास्ट होता था, मेरे हस्बैंड मुझे देसी घी का हलवा बना के देते थे गरम गरम, और साथ में एक गिलास दूध होता था, बड़ा सा बड़ा सा गिलास, उसमें उस दूध में वो डालते थे प्रोटीन पाउडर। आप चाहें तो प्रोटीन एक्स डाल भी सकते हैं, और अगर आपके डॉक्टर ने कोई और कुछ और पाउडर अगर आपको प्रिस्क्राइब करे तो आप वो डाल लीजिए। यूजुअली होता है कि मदर्स जो है या तो मदर हॉर्लिक्स लेती हैं या प्रोटीन पाउडर लेती हैं, तो आपको जो लेना है आप वो डालिए। और उसके अंदर मेरे हस्बैंड डालते थे जो है आलमंड और कैश्यू पाउडर भी डालते थे, उन्होंने घर पे ही मिक्सर में चला के बनाया हुआ था, तो उसमें वो भी डाल के देते थे। तो मेरा ब्रेकफास्ट यही होता था, हलवा और एक गिलास दूध। फिर दो घंटे बाद मैं दोबारा से वो हमारे में पिनिया खाते हैं गोंद के, जिसको लड्डू भी आप लोग बोलते हैं, पंजीरी, मैं वो खाती थी एक। और मैंने वो खिचड़ी दलिया ये सब नहीं खाया, मैंने अपनी डाइट नॉर्मल रखी है, क्योंकि अगर हम नॉर्मल डाइट रखेंगे, हम सब कुछ खाएंगे तभी हमारा ब्रेस्ट मिल्क बनेगा। वरना मैंने देखा है बहुत सारी मदर कहती हैं कि हमारा ब्रेस्ट मिल्क नहीं बन रहा, बट टचवुड मुझे दोनों प्रेगनेंसीज में ऐसी प्रॉब्लम नहीं हुई, मेरा ब्रेस्ट मिल्क बहुत अच्छे से बना है। वन ईयर तक मेरी डॉटर भी, वन ईयर तक मेरा बेटा भी ब्रेस्ट फीड पे ही था। मैंने उनको वन ईयर के बाद ही काउ मिल्क स्टार्ट कराया है, मैंने कभी एफ एम बी यूज नहीं करा। तो अगर आपकी डाइट अच्छी होगी तो आपको ब्रेस्ट मिल्क अच्छा से सही से बनेगा, आपको कोई उसकी कंप्लेंट नहीं होगी। तो अपनी डाइट आप अच्छी रखिए। और रही बात देसी घी की, तो मैंने बेटे के टाइम में तीन महीने में तेरह किलो देसी घी खत्म किया था, और बेटी के टाइम में उस टाइम गर्मियाँ थी क्योंकि वो अप्रैल में हुई थी, तो उस टाइम मैंने आठ किलो देसी घी खत्म किया था, वही दो ढाई महीने के आसपास। तो देसी घी आप जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा खाइए। और जो नॉर्मल डिलीवरी में आपके स्टिचेस लगते हैं उनको जल्दी हील करने के लिए आप सिट्स बाथ लीजिए, यानी कि एक टब के अंदर ल्यूक वार्म वाटर जो है उसमें डाल के उसमें दिन में तीन बार पाँच से दस मिनट के लिए बैठिए, उससे आपके जो स्टिचेस है वो जल्दी हील हो जाएंगे। और 90 परसेंट जो वुमन है वो फेस करती है पाइल्स की प्रॉब्लम ड्यूरिंग pregnancy भी, और कुछ जो है वो post pregnancy जो है तब भी फेस करती हैं because of the pushing stage, जो लास्ट स्टेज होती है हमारी डिलीवरी की, उसकी वजह से। तो ये जो, जो मैं आपको सिट्स बात बता रही हूँ कि आपको एक टब में जो है ल्यूक वार्म वाटर रख के उसमें बैठना है, तो ये आपके स्टिचेस भी अच्छे से हील करेगा और आपकी अगर पाइल्स की प्रॉब्लम है तो वो भी आपकी ठीक हो जाएगी। अनदर थिंग is जो आपके कैल्शियम डी थ्री और आयरन है, ये जब तक आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड करा रहे हैं ये कंटिन्यू रखिए, ये स्टॉप बिल्कुल मत करिए। तो ये सारी Tips आपने फॉलो करनी है, जितनी भी मैंने आपको आठ नौ Tips बताई हैं इन्हें आप फॉलो करिएगा और आपकी बॉडी जो है बहुत अच्छे से रिकवर होगी। आपको बिल्कुल भी जो है ना आपको हेडेक की प्रॉब्लम होगी, ना आपको बॉडी पेन की प्रॉब्लम होगी, और ना ही आपका वो जो पाउची टाइप जो स्टमक बाहर आ जाता है वो भी बिल्कुल बाहर नहीं आएगा। तो आप प्लीज़ ये सारी Tips FOLLOW करिए आफ्टर डिलीवरी, और जितनी भी वुड बी मॉम्स हैं उनके साथ ये वीडियो शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके।
एंड प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए then like my video and subscribe to my channel. Please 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 share this video to everyone ताकि मेरी इन्फॉर्मेशन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प कर सके। Follow me on Instagram as well. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में विद समथिंग न्यू। तब तक के लिए love and peace from super mom. Bye bye.